हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और Ganesh Chaturthi स्पेशल में आज हम बनाएंगे एक गिलास दूध से बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट रेसिपी। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने फ्राई पैन में एक गिलास दूध डाल दिया है। गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पे हम दूध में उबाल आने देंगे या दूध को गर्म होने देंगे। और आप देख सकते हैं दूध को हाई फ्लेम पे यहाँ मैंने 30 से 40 सेकेंड के लिए गरम किया था और दूध में बहुत अच्छा सा बॉयल आ गया है। और आप देख सकते हैं इसके किनारे में काफ़ी अच्छा मलाई के परत बैठ गए हैं। हम इसे साइड से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे इसका तले में भी बैठा मलाई अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और अब हम इसमें दो बड़े चम्मच घी डालें। यहाँ मैंने जमे हुए घी का यूज़ किया है। अगर आप मेल्टेड घी का यूज़ कर रहे हैं तो आप इसमें चार चम्मच घी डालें। घी डालकर हम इसे चम्मच से ही अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे घी दूध में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। और आप देख सकते हैं घी हमारा काफ़ी अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया है और ये दूध में भी मिक्स हो गया है। और इस टाइम पर भी गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे, जिससे हमारे दूध जले ना और हम इसे घी के साथ अच्छे से गर्म होने देंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने साइड में भी इसके सारे मलाई को निकाल लिया है। और अब हम इसमें एक कटोरी या एक कप मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर डाल करके हम इसे भी स्लो फ्लेम पे चलाते हुए अच्छे से घी और दूध में मिल्क पाउडर को मिक्स कर लेंगे। और अब आप इस टाइम पे चाहे तो गैस का फ्लेम ऑफ कर सकते हैं और गैस का फ्लेम ऑफ करके आप इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स करें, जिससे मिल्क पाउडर हमारे दूध में और घी को अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पैन में अच्छे से पका लिया है और ये काफ़ी अच्छे से मिक्स भी हो गया है और गाढ़ा भी हो गया है। हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही इसी तरीके से कंटिन्यू चलाते रहेंगे, जिससे ये काफ़ी अच्छा से पकेगा भी और तले में जलेगा भी नहीं। और आप देख सकते हैं यहाँ मैं इसे कंटिन्यू चला रही हूँ, जिससे ये काफ़ी अच्छा थिक हो गया है। और इस तरीके से हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से पकेगा। और आप देख सकते हैं दूध और मिल्क पाउडर हमारा बिल्कुल बढ़िया से मावा में बदल गया है और इसका देखिए बहुत ही बढ़िया मावा बनके तैयार हो गया है। और अब मावा पैन भी छोड़ रहा है। हम इस टाइम पे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे।
गैस का फ्लेम ऑफ करके हम पैन के हीट में ही इसे अच्छे से चलाते हुए एक मिनट के लिए और मिक्स कर लेंगे, जिससे मावा हमारा अच्छी तरीके से भुन जाएगा। और दोस्तों, आप देख सकते हैं मावा हमारा बिल्कुल परफेक्ट और दानेदार बनके तैयार हुआ है। इस तरीके से आप घर पे ही सिर्फ 10 मिनट में बहुत ही बढ़िया मावा बनाकर इंस्टेंट तैयार कर सकते हैं। और अब हम मावे को इस तरीके से प्लेट पे निकाल लेंगे, जिससे बहुत ही जल्दी मावा हमारा ठंडा हो जाएगा। और अब हम स्पैचुला से ही इसे अच्छी तरीके से फैला लेंगे। और जब तक मावा ठंडा हो रहा है तब तक हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। इसके लिए हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें तीन से चार चम्मच चीनी डालेंगे। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चीनी की जगह मिश्री का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसमें दो से तीन इलायची डालेंगे। इलायची की जगह आप केवड़ा या रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम जार का ढक्कन लगा करके इसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। और आप देख सकते हैं चीनी हमारा अच्छे से पिस गया है और इलायची के छिलके भी दिख रहे हैं। आप चाहे तो इसे निकाल सकते हैं, लेकिन अब हम इसे छन्नी से अच्छे तरीके से छान लेंगे, जिससे इसका छिलका अलग हो जाएगा और अच्छी तरीके से चीनी भी छन जाएगा। और अब हम साफ हाथ से मावे को चीनी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसे एक मिनट के लिए बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। यहाँ मैंने हल्का मावा गरम था तभी चीनी का यूज़ की हूँ और आप देख सकते हैं मावा हमारा बहुत बढ़िया से चीनी के साथ अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम एक चम्मच मावा को अलग एक कटोरी में लेंगे और अब हम इसमें बारीक कटे हुए आलमंड, काजू, किशमिश डालेंगे और इसे भी अच्छे से चलाते हुए हम मावे में मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसमें दो से तीन ड्रॉप केसरी कलर डालेंगे। केसरी कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो केसरी कलर की जगह एक चुटकी हल्दी पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इसे चम्मच से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें कोई और फूड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे अच्छे से चम्मच से ही मिक्स कर लिया है। आप चाहे तो इसे हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं हमारा स्टफिंग बनके तैयार हो गया है। और अब हम इसे साइड में रखेंगे। और अब हम सारे मावा को एक जगह इकट्ठा कर लेंगे और इस तरीके का एक modak स्टैंड लेंगे और modak मोल्ड में हम कटे हुए पिस्ता या काजू डालेंगे। आप अपने पसंद का भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। और अब हम थोड़ा-थोड़ा मावा डालेंगे। मावा डालकर हम इसे अच्छे से मावा मोल्ड में सेट कर लेंगे, जिससे मावा हमारा एक्स्ट्रा ना नहीं होगा। और अब हम इसे अच्छे से बंद कर लेंगे और अब हम फिंगर से इसे नीचे की तरफ प्रेस करेंगे, जिससे ये अच्छे तरीके से दबेगा और हमारा बिल्कुल परफेक्ट शेप आएगा। और अब हम इसमें केसरी कलर वाला मावा ऐड करेंगे और इसके ऊपर वाइट वाला मावा डालेंगे। और अब हम modak स्टैंड को हल्के हाथों से अच्छे तरीके से क्लीन कर लेंगे और इसे हल्के हाथों से इस तरीके से खोलेंगे, जिससे modak हमारा बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो गया है। और आप देख सकते हैं modak का शेप बिल्कुल परफेक्ट बना है। और अब हम इसे एक प्लेट में रख लेंगे और सेम तरीके से हम और भी modak को बना लेंगे। आप चाहे तो इसे हाथ से भी बना सकते हैं। और अब हम modak स्टैंड को इस तरीके से बंद करके इसके अंदर पीछे से हम अच्छे से फीलिंग डालेंगे और इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे या दबा लेंगे। और अब हम इसके बीच में केसर वाला फीलिंग डालेंगे और इसे भी अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और अब हम इसके ऊपर फिर से वाइट वाला मावा का फीलिंग डालेंगे और इसे भी अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और आप देख सकते हैं modak हमारा बिल्कुल परफेक्ट और सुंदर बनके तैयार हो गया है। और अब हम इसे भी प्लेट में रखेंगे। सेम तरीके से हम सारे modak बना करके तैयार कर लेंगे। और आप देख सकते हैं घर पर ही झटपट से हमारे modak बनके तैयार हो गए हैं। तो इस Ganesh Chaturthi आप बिना टेंशन के घर पर ही इस तरीके से बिल्कुल शुद्ध और बिना मिलावटी कम सामान में ही इंस्टेंट बिल्कुल बाजार से भी बढ़िया modak बना के तैयार कर सकते हैं। और अब मैं आपको एक modak काट के दिखाती हूँ कि modak हमारे कितने सॉफ्ट और बिल्कुल मक्खन की तरह बने हैं। और आप देख सकते हैं modak हमारे बिल्कुल परफेक्ट और दानेदार बने हैं। इस तरीके से आप घर पे modak बनाएं और भगवान को भोग लगाएं। और Ganesh Chaturthi की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।